दोस्तो स्वागत आपका एक और नई वीडियो में आज हम बजाज पलसर NS200 वर्सेज हीरो एक्स्ट्रीम 200 S4V के बीच में कमपैरिजन टेस्ट करने वाले हैं तो वीडियो में बने रही है बहुत जादा मजा आने वाला है और अगर आप चैनल पर नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं हमारा जो कमपैरिजन होने वाला वो इन दोनों बाइक्स की पावर और कीमत को लेके होगा तो सबसे पहले बात करते हैं इन बाइक्स के पावर की नई बजाज पलसर NS200 में 199.5cc का सिंगल स्लेंडर लिक्ट कूल लिंजन आता है जिसे 6-speed gearbox के साथ जोड़ा गया है और ये 9750 RPM पर 24.13 की BHP की पावर जनरेट करता है और 8000 RPM पर 18.74 का न्यूटन मीटर का टॉक जनरेट कर सकता है वहीं दूसरी तरफ Hero Extreme 200 S4B में 199.6cc का सिंगल स्लेंडर इंजन है जो 8500 RPM पर 18.8 BHP की पावर और 6500 RPM पर 17.35 NM का टॉक जनरेट कर सकता है और इस इंजन को 5-speed gearbox के साथ जोड़ा गया है तो इसका मतलब पावर के मामले में Extreme से आगे है Bajaj Pulsar NS200 और अगर कीमत की बात की जाए तो updated Bajaj Pulsar NS200 की कीमत 157,000 रुपे एक शोरूम से है और वहीं Hero Extreme 200 S4V की कीमत 14,000 रुपे एक शोरूम से है यानि कि अगर आप Extreme खरीदते हो Extreme 200 S4V तो आपको ज़्यादा budget friendly पड़ेगी यानि अगर आपको पावर चाहिए तो NS200 के पास जा सकते हैं और अगर कम कीमत में 200 CC के सेग्मेंट की बाइक चाहिए तो आप Extreme खरीज सकते हैं बाकि आपको कौन सी बाइक अच्छे लगी आप कमेंट करके जुरूर बताइए और आने वाले नई अपडेट्स और उनकी जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें मिलता है नेक्ट वीडियो में थेंक यू